हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Gurmeet kitchen में। आज मैं आपके साथ Shimla Panner Ki Sabji की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। शिमला पनीर तो आपने बहुत खाया होगा, लेकिन एक बार मेरे तरीके से बनाकर ज़रूर खाइएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल लेंगे और इसके बीच हमने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है, उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। एक एक करके सभी पीसेस को हम कढ़ाई में डालकर अच्छे से फ्राई करेंगे। पनीर को हमने दोनों साइडों से लाइट ब्राउन करना है। अब हम इसको पलटेंगे और दूसरी साइड से भी इसको पकाएंगे। दोनों साइडों से हमारा पनीर पक चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकालेंगे। देखिए हमारे पनीर का कितना अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे, दो चम्मच के करीब। तेल गर्म होने के बाद हम इसके बीच एक चम्मच जीरे का डालेंगे, एक चौथाई चम्मच साबुत धनिया डालकर इसको अच्छे से मिक्स करें। अब हम इसके बीच चार कलियां लहसुन की डालेंगे और इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। लहसुन को ज़्यादा नहीं भूनना, थोड़ा सा ही भूनेंगे। अब हम इसके बीच दो मीडियम साइज प्याज लिए हैं, जिनको हमने बारीक काट लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज को हमने तब तक भूनना है जब तक इनका कलर गोल्डन ना हो जाए। देखिए हमारे प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसके बीच दो इंच अदरक के टुकड़ा लिया है, जिनको हमने बारीक काट लिया है। अदरक ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके बीच दो हरी मिर्च डालेंगे, जिनको हमने बारीक काट लिया था। अब हम इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसके बीच टमाटर डालेंगे। हमने दो मीडियम साइज टमाटर लिए थे, जिनको बारीक काट लिया था।
अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके बीच मसाले ऐड करेंगे। नमक हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है। वन फोर्थ लाल मिर्च, वन फोर्थ गरम मसाला, वन फोर्थ किचन किंग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ा सा मैश करेंगे। अब हम इसके बीच दो चम्मच के करीब पानी डालेंगे। पानी हमने ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ी सी बस ग्रेवी बनाने के लिए हमने पानी ऐड करना है थोड़ा सा। मसाला हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसके बीच पनीर ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक प्याज हमने मोटा मोटा काट लिया था, इनको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके बीच शिमला मिर्च ऐड करेंगे। हमने दो मीडियम साइज़ शिमला ली थी, इनको क्यूब्स में काट लिया था। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक्कन लगाकर लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तीन मिनट हो चुके हैं। चलिए सब्जी को चेक करते हैं। देखिए हमारी सब्जी पक चुकी है। इसको हमने दो तीन मिनट और खुले में पकाना है।
अब हम इसके बीच धनिया ऐड करेंगे। धनिया हमने एक मुट्ठी के करीब लिया था। धनिया डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम इसको सर्व करते हैं। शिमला और पनीर की सब्ज़ी को आप रोटी के साथ, परांठों के साथ खाइए और अपने बच्चों को खिलाइए। बहुत ही आसान और बहुत ही जल्दी बनने वाली ये सब्ज़ी आप अपने टिफ़िन बॉक्स में भी ले जा सकते हैं, लंच बॉक्स में, और अपने बच्चों को स्कूल के लिए लंच बॉक्स में डाल सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.